अपने अपने छेत्रों की खबरों को देखने के लिए बने रही है हमारे साथ। अब नजर करते हैं खबरों की तरफ। इसके साथ ही आने वाले मरीजों के लिए विहतर सुविदा देने का प्रयास किया जाएगा इस मौके पर घंदर मिश्रा भीम सुनकर विजय पांड़याद लुग मौजुद रहे जाया डायकनोस्टिक शेंटर जीयन पूर आजमगर जो कि मैं अजमत गड़ नगर में आपके चुनक पार्मोर के पास शेंटर मंदर के शामनी मेरा यह डागनोस्टिक चालू किया गया है जो कि मेरे यहां पैथोलोजी जो कि पैथोलोजी में डीजिटल मशीन द्वारा हमारे यहां टोटल रिपोर्टिंग कराई जाएगी जैसे कि मैं बता दूंग अगर मशीन के द् इसके बाद हमारे यहां इंट्रोनोग्राफिक की न्यो योजना भी स्टार्ट की गई है जो कि मैं मेरे रिपोर्टिंग करते हूए मिस्टर डाक्टर विनूत कुमार पंड़े जी की नेतरतों में हो रहा है जो कि हमारे यहां वो दस से पांच टाइमिंग्स हो है शुबस यहां पर देंगे और बाकी मैं यहीं चाहूंगा कि जो भी यहां पर वेवस्था दी जाए एक कस्टुमर को जो भी लोगा हैं उनको एक अच्छी और लीगल तरीके से शुविदा दी जाएगी जिसमें किशी प्रकार की किशी को परिशानी नहों और साथी साथ मैं बता दू कि मेरे जियनपुर में अब वो आवशक्ता प्रोड हो जाएगी रन्यवाद जया डागनियोसिस सिंटर आज यहां जियनपुर नगर में अस्थापित किया गया है और डांक्टर साब कुशल डांक्टर जो लगातार अपने पूरी सेवा नोकरी काल में इन्हों ने अच्छ करें सेवा भाव से सर्विस किया और रिटार्मेंट के बाद भी सगडी और यहां के लोगों से इतना प्यार है यह पुणा इस छेतर में बिन सेवा देने के लिए और डांक्टर साब भी सबसें चीर परचित हैं मैं धेर्श शुप कामना है कि यहां के लोगों को अधिक इक लाप मिले.